आप सभी का फिर से स्वागत है कि इसे को कुछ अनुबह है तो शेयर कर सकते हैं कि आज का हमारा जो टोपिक है वह स्वर विगिनान का परीचे फिर स्वर के प्रकार और स्वरों की पहिश्चान तो स्वर विगिनान कि बहुत ही पुराना कि यान है जो शिवजी ने मा पार्वति के कहने पर उनके आगर पर उन्हें दिया था कि मेरी आवाज आ रही है आप तक कि कि आप आ रहे हैं से रवाज जी जी तो स्वर विगिनान जो है कि वो हमारे अति प्राचिन विद्या है हजारों साल पहले अगवान शिव ने माता पार्वति के आगर पर यह ज्यान उन्होंने दिया था कि जो है तो आप पहले आप सब मैंसे को हम सब जानते है इसका आधार क्या है को है जो नहीं जानता हो कि अ जानते हैं स्वर्विज्ञान के बारे में नहीं तर मुझे आइडिया नहीं तो जो स्वर्विज्ञान जो है वह मापारवती ने भगवान सीव से पूछा स्वर्विज्ञान इस विद्या का आधार जो है वह हमारी सांस है स्वर यानि सांस है न समझे जूंवलते हैं बोलना वह नए यह चूपना करें आप स्वर्वर् यानि हमारी सांस हो你 नाकुसी शिद्रों से जो सास से आती जाती है वह सास की बात कहिए भगवान स्विव जे ने जो सास से हमारे जन्म से मृत्यु तक हमारे साथ रहती है तो उसी पर आधारित है पुरा स्वर्विज्ञान जिसे शिव सर्वदी भी कहा गया है तो हम उसी की चर्चा करेंगे पहले जानेंगे स्वर्विज्ञान सारों के प्रकार क्या है 1 पूशतर क्षव दीरे एकश्ट प्रिंजाएंगे प्रक्टिकली देखेंगे इस तुलकि सांसे हैं हम जब जन्म लेते हैं तब से हमारे साथ रहती है और जब हमारे मृत्य होती है तब तक हम वह हमारी साथ में हमारे रहती है तो हमारी सांसे ही हमारा सच्चा मित्र है कि जो हर पल हमारे साथ रहता है कि यह तो आप सांस सब जानते हो हर पल वह हमारे साथ रहेगा या उसका हम कितना मानते हैं वो जो हमसे कहना चाहते हैं जो हमारी सांसे हमसे कहती है वो हम क्या समझ सकते हैं तो बस वो समझना ही स्वर्विज्ञान है हमारी सांसे हमें क्या कहती है कब क्या करना है हमें kurtildi आपने समझ लिया तो आपके जिवन में जो भी मुसिबते आती है इससे आप पास रहते हो या मुसिबत आएगे यह और श्राषक आपको पता है कि मेरी सांस मुझे यह कहे रहे हैं यह काम मुझे इस तरह से करना तो वह काम आप उस तरह प्रेश्ट करेंगे लोको पाइलेट होता है जो ट्रेन चलाती है और पीछे एक्दम लाश्ट में गार्ड होता है उसका अभी हमें ऐसा लगता है कि ट्रेन तो लोको पाइलेट चला रहा है कि ट्रेन को चलाने वला लोको पाइलेट्र घॉक्ट में हाकीकति हमें हम चलाते हैं कि मगर्या थे पुर्ण चलाता है तो पीछे गाड होता है वे इंडिकसन देता है और डायरेक्शन देता है तब जाके लोको पाइलेट वो हुआभ से जंडी देगा तो चलाएगा लाल जंडी देगा तो रोक देगा उसी तरह जब स्टेशन आता है तब रुखती एक है उसका समय होता है पीछे से उसको तब लोको-पाइलेट त्रेन को आगे बढ़ाता है तो वह कंप डैंटे जब पीछे गार की बात सुनता है तब जाके ट्रेन सुचारू रूप से अपने गंतव स्थान तक पहुंचती है यह बात आप मांगे हो सब लोग बराबर है तो वो गाड जो है वो पुरी गाड़ी को चला रहा होता है एक्षुली तो गाड तो उसी तरह से हमारे जीवन रूपी यह हम यह मांती हम उसे चला रहे हैं अब यह मांती हैं चलो वो गाइड जो मार्क दर्सन के इसाफ़ी लोको बाइलेट नहीं चलता है और अपने इसाफ़ी चलाएगा ट्रेंड चलेएगा स्टेशन पर रुका नहीं रुका चला चाम सकते हैं यह हो सकते हैं उसी हम हमारी जीवन रुपी घारी घो चलॉफилось जाते हैं तब गिविवारिया होती है हम लिए पक्राब होते हैं कि कि आप प्यूह शीर से करने पार्टरश्प कर ली होता है न आम जीवन में इसा होता है क्योंकि उस समय जदि हमने जो हमारा गाड़ है कि वह जो हमारी जीवन को चला रहा है एक्चलिए इस बोड़ी को ज़त जनम के साथ दिया हुआ वह गार है हमारा और हमारी मुर्त्य तक वो रहेगा यानि जो स्टेशन से हमारी गाड़ी शुरू हुई है और घंतविस्तान है हमारा जो वहां तक चलने वाला गाड़ी है हमारे साथ उसके बात हम जब मानेंगे तो सुचार रूप से हम वहां हम सरलता से पहुंच पाएंगे यदि हमने उसकी बात नए मानी तो दिक्कत आएगी नशाथ को समझना यह सरवोदय का ग्नान है यह स्वर्विज्ञान है उसकी बात हम करेंगे हमारे डेली रूटिंग में हम उसे पहले पहिचानेंगे कि स्वर क्या है उसे कैसे हम पहिचान है फिर उसको हम अपने दैनिक जीवन में किस तरह से यूटिलाइज करें चोटी मोटे काम में ताकि इसमें में सफलता मिले बस यही शिव जी ने मापार्वति को समझाया कि आप अपनी सांसों पर पकड़ बना लिए अपनी सांसों को पहिचान है और पूरा संसार इसे से चलता है है weaken कि तो यहाँ पुरा सांसों का खेल है विज्यान जो है हमें पुरा सांसों पे हैं तो हम इससे समझना है तो यह UP मत है कि सब्कों कि हमारा जो यह पुरा रूट जो है पुरा इसांस Mehr है हमारी सांसे हैं काल है उस काल पे हमें विजे पाना है तो वो जो हमरी यात्रा है काल से महाकाल की यह हमें सफर सुरू करना है काल से सुरू करना है महाकाल पे खतम करना है यानि कालों का जो काल है वह महाकाल है आगे निगारा सफर्ड होगा मैंने आपको बता दिया है यह हमारा सफर्ण होगा उसके अलग-अलग अलग-अलग स्टैसन आएंगे हम रुकेंगे जैसे हम जाते हैं फ्र पांच मिनिट का रूटे हैं करते हैं उसी तरह एक एक पड़ाव से हम आगे जाएंगे बीच में छोटा सेशन होते जाएगा उसमें आपके डाउट आप बताइए मेरे से हो सब्सक्राइब तो इस तरह से हम दिरे दिरे आगे बढ़ते जाएंगे तो यह इतना समझ में आके आपको स्वर विग्यान क्या है सिंप्ली सीव जी ने माँ पार्वती को बताया वह पुरा संस्क्रीट पुरा ग्रंथ है उसका में हिंदी में अनुवाद करके उसे हमारे देनिक जीवन में किस तरह से यूज करना है प्रयोक करना है वह हम देखते कि आगे ढरें तो यह है सासरो की बात अब जंगभ साथ होती है नहன् 생कांष सोचते यह मैंने दूसरी से छोड़ी से अधी से हम ने लिए दूसर भॉड़ी यह को है किeeee हमार जो शंक कीजाना कि तो उसी में से हम ईक से स्वास लेते हैं उस सवास जाते हैं है वाहर दूसरी से बन रहेगी अब भी आप चेक कीजिए सब लोग कीजिए किसी की राइट नोस चलेगी तो किसी की लेफ्ट रखें आप अपने चेक करें तो दो साथ में कभी नीच लेगी उतना ध्यान रखें आप यह मानत होती आम इंसान में नासिका से अमने सांस लेनी और दूसरे से अमने सांस छोड़ें तो यह गलत आंसा नहीं कोई भी एक नासिकार चलेगी किशी की लेफ्ट चल रही होगी मेराबर तो वह वह पहले हमें पहिचान ख़ए उसमें आपको पांच मिनट का टाइम लगे मैं और यह नाथ के निचे जाएए अब डिखाले कोई नासी का में से देख़ेगें । इसों जो है इसिन फ्लो होता होगा और एक बंद होगा यह होगा थो यह बंद ships शिर्षी सेवन की से उपर वगा वह चालू रहेगी देखिए दो में से को यह आप किस तरह से चेक कर सकते हैं यहां आप रखते देखिए यह फिर यह उंगली आप रख सकते हो दोनों में इधर इधर कोई एक नासी का आप की चलेगी आप देख सकते होँ थोड़ा एक चेज़े तो कोई एक सेडमें आपको देखेगा देखिए आराम से कीजिए पहले हमें इससे पहचानना है इसको पहचानना आना चाहिए यह हमारा महत्वा के जो पहला पराव यह है आपको इसे प्रेक्टिकली देखना है कि आप यह उसे आराम से चेक करें कि आप सबको समझ में आ रहा है कि चेक करना आगया आपको राइट या लेप को यह चले कि यह क्लिर हो गया आपको एक से जाला अच्छी चल रही है एक से थोड़ा जोर लगा के चल रही है थोड़ा दम लगाना पूरता है कभी कभी क्या होता है या तो एक में एकदम क्लियर सांस से चलेगी एक में बंद रही है या ऐसा होता है सेवंट एटी परसंट एक में चलती है और दुसरे सैडमें ट्विंटि थर्टी परसंट देगी उसे हम बंद ही आपको तो दोनों नोस्टिल की साथ हो रही है नहीं लुगा एक में झ्यादा होगा एक में तो यसे पैचानने में आएगा उसे का squishy आप हात इस तरह ली फिर छोड़ोगे तो आपको समझ में आएगा वह इजी जा रहा है फ्लो यह अटक अटक के जा रहा है पहले एक एक सेड में पहले किजिए तीन-चार बार फिर दूसरे से देखे इस तरह से लंबी घहरी सास धीर से छोड़िया तो आप देखोगे फ्लो में थोड़ा आएगा अब अब मेरी चंद्रनाडी चल रही है यह अभी अभी ज्यादा तर 90 लोगों के लेफ्ट चलेगी तो आप सिंक हो गए मेरे से आप जो अभी चल रहा है इनिवर्स का उसमें आप फ्लो है जिसका अब चल रहा है तो उसे आप चेक किजे आराम से चेक किजे एक में देखिए इस तरह सारी आप कर सकते है आइसा भी कर सकते है चेक कर सकते हैं तो एक जो नासिका है आपकी एक त decentralized चलेगी और एक में थुड़ा थोड़ा सा थैरा हो रहे यारे रुक रुक के सांस बार आएगी जो इजीली चल रही है वो हमारे नासिका भी चालो है राइट और लेफ्ट ठीक है अब प्रेक्टिस कीजिए समझिए जब तक किसी को समझ में ना आए आप प्रशने कर सकते हैं कि सब्सक्राइब यह जो चलेगा उससे कुछ ब्रीद में फील होती है कि किसी को ठंड़क होगे किसों गरम होगी वह तासिर के हिसाब से हैं ठीक वह आगे का तोपिक हम देखेंगे मगर अभी सिर्फ हम यह देखना है कि कौन सी नासिका में फ्लो इसी हो रहा है यह चेक करना क्योंकि पहला पड़ा भी हमारा यह जब यह हम नहीं समझ पाएंगे तो आगे कुछ नहीं होगा इसलिए बहले इसमें हम में टाइम लगे आप चेक करें समझें कि किस तरह से चेक करना है आराम से चेक करें कोई कोई जल्दी नहीं है हम एक क्लास और बढ़ा देंगे ऐसा जैसे जैसे आपकी प्रेक्टिस बड़ेगी ना फिर आपको चेक करने जिरूत नहीं पड़ेगी इसलिए आपको समझ में आएगा कौन साथ चल रहा है फिर एक समय ऐसा आएगा कि आप जब चाहोगे उसे शिप्ट कर सकोगे आपकी हिसाफ से वह हम आगे देखिए कैसे हो देखिए उसमें कौन से इजी फ्लो हो रहा है उसी इस तरह से आप चेक कर सकते हैं कि अपना केमेरा ओन रखिए अपना कि ने तो यहां जदि आपका केमेरा बंद है यहां बैठने से आपको कोई फाइदा नहीं होगा कि वह एनरजी फ्लो आप तक आना चाहिए वह आप रोक रहे हो और मैं चाहता हूं कि आप युनिवर्स से लिंक हो आपको वह फ्लो मिले और हमने जो प्रात्ना किये हैं वह इसी के लिए किये हैं कि आपके सारे चक्र बैलेंस हो जो भी ब्लोक है जो वह खुल गया है और युनिवर्स से आप लिंक हो सकते हैं तो हो सकते हैं तो अपना प्रशन है और कोई दिकत आ रही है यह चेक करने में तो आप प्रशन कर सकते हैं जब तक किसी को समझ में नहीं आएगा तब तक हम आगे नहीं बढ़ेंगे सबका सिंगनल होगा कि चलो समझ में आ गया है तब फिर हम आगे बढ़ेंगे यहीं समझना जरूरी है यह हमें नहीं आया समझना कि कौन सी मेरे साथ चल रही है तो फिर आगे जाके आप उसमें काफी दिक्कत आएंगे आपको यह आप समझ नहीं पाओगे तो इसलिए आपकी कौन से नाशी का अभी चल रही है लेफ और राइट वह आप देखिए जिश्यों कोई समझ में नहीं आ रहा है तो कुरुपया हैं राइस करें तो मैं आपको और समझाने की कोसिश करूं कि आपको कि आपको कि किसीं का कोई प्रस्ट है के जबया आपको समझ में आ गया है मैं सब्था समय आग्या है जिन जिन लोगों को आगया है थम सब दीजिए तो फिर मैं आगे बढ़ें ओके चले आगे बढ़ें फिर तो यह यह तो हमें समझ में आ गया कि कौन सी कौन सी हमारी नासी कर चल रही है यानि एक चल यह कोई भी लेफ्ट और राइट है रावरे जिनकी दायनी नाड़ी चल रही है मानिक दायनी यानि राइट वाली यह जो दायनी नाड़ी चलती है इसे पहले यह मैं आपको समझा दो इसे स्वर भी कहते हैं कुछ लोग नाड़ी भी कहते हैं पॉइसे नाड़ी चलती है उसे नाड़ी चलती है उसे सुरे नाड़ी कहते हैं अब हम आते हैं नाड़ी के प्रकार पर कौन से प्रकार नाड़ी के तो नाड़ी के तीन प्रकार है नाड़ी या स्वर के तीन प्रकार है एक जो हमारी दायनी नाड़ी चलती है दायना स्वर चलता है उसे सूर्य नाड़ी कहा गया है ठीक है उसके और भी नाम है फिर मैं नाड़ी उमारे लेप्ट साड़ की है यह लेफ्ट वाली तो बाई नाड़ी उसे चंद्र नाड़ी भी कहा गया है इसे कुछ लोग इडा भी कहते हैं शांस्त्र में इसमें इडा का वर्णन हैं और यह पिंगला तो यह नाम में आप कंफुजन नहों आप नोट करना चाहें कर सकते हैं राइट वाली सुरिय नाड़ी दर को यहां धुर्ट कर नादी चाहरे तो कर सकते हैं राइट वाली हमारी वह सूरिय नारी यह उसे शुच्छ मुझा जलती उसे चंदरनाडी चंदरूएं दर कहते हैं जो बाई है उसे इड़ा भी कहा गया है इड़ा नाड़ी ठीक है यह दो नाड़ी समझ में आ गई आपको सूर्या राइट वाला सूर्या लेफ्ट वाला चंद्रा पराबर है क्लियर आपने नोट डाउन कर लिया करना है उसे राइट जो है वो सूर्या नाड़ी है लेफ्ट वो चंद्रा नाड़ी है पस यह बात अभी आप जान रखें शायद कहीं पिंगला और इड़ा में आप कंफुजन है तो ब्रेकट में लग देना सूर्या में पिंगला और चं यूज करेंगे सूर्य और चंद्रगा वर यह दो नाम आपको आने भी चाहिए ताकि और के जगर पर इसका उल्ले खोद आपको समझ में यह सूर्या है इसका उल्ले हो रहा है कोई पिंगला कहेगा तो आपको मान समझ ना है यह सूर्या नाड़ी है तो जैसे सूर्या और प्रमान में है ना जो है सूर्य और चंद्रमा उसी तरह हमारे सरीर के अंदर कि यह सूर्य और चंद्र नाड़ी सूर्य के सुरूप में सूर्य और चंद्र के सुरूप में यह दो नाड़िया है तो हमारे सरीर के अंदर जो भी छोटी मुटी बिमारिया होती है किसी को हाइब भी पी है गटिया है कभी बच्चे पढ़ नहीं पाते हैं तो यह सब क्यों होता है कि जब हम इनको नहीं सुनते हैं हमारी नाडियों को तब यह जाकर दिक्कत होती है वह कैसे होगी अब हम फिर आगे देखेंगे अभी तिसरी जो नाड़ी है उसके बारे मैं आपको बताता हूं देखें राइड शूर्य लेप चंद्र और तिसरी नाड़ी है दोनों के मद्य यह जाएंगी यह प्रक्रियक उंकी तो जब तो सिफ्ट होती है एक ना एक स्वर से दूसरे स्वर में तो बीच में जो इनसान में अलगल होता है किसी में तीन से कंड होता है उनकी तासिर की सबसे यह आम इंसान के मैं बात कर रहा हूं ठीके तो यह जो बीच में जो गेप है तिन से पांच सेकंड का शे सेकंड का उस दर्म्यान सुशुपना नाड़ी चलती है यह हमारे तीन नाड़ियां हो गई कि यह समझ में आगिया है इसका है किसी कोई दावट तीन दार्य सुर्य चंद्र और सूसुपना तो यह हमारा स्वरों के प्रकार्ट पहले हमने स्वर को जाना स्वर विग्यान क्या है वह देखा फिर स्वरों को हमने पहचाना कि इतने टायप के स्वर है वह हमने देखे हैं पराबर अब तक जो हमने देखा है उसमें किसे को डायूट है किसे कोई प्रस्ण है तो आप पूछ सकते हैं लुए तो यह स्वरों का प्रकार हमने देख लिया आज का जो हमारा टॉपिक था विग्यान का परीचे पूछ स्वरों के प्रकार हमने देखे तीन प्रकार है किस तरह से मुझे को पहचाने कि वह हमने देखा तो अब तक जो आपने समझा है उसमें किसी को प्रस्ण नहीं तो आप पूछ सकते हैं कि तो ठीक्टिकल थोड़े आपको बता देता हूं हमारा सरीर के अंदर 72,000 नाडिया नाडिया यानि जैसे हैं कि हमारे फिजिकल बोड़ी भृतिक शरीर के अंदर हमारे जो शरीर है उसके अंदर फुनको लेके जाने के लिए नस्यों होती नश्यों कि और ओर और उर्गन्स होते हैं हायट है लिभर है कि और आते हैं तो वां तक हुझानए हमारे सरव के एक-पाइक मुली यह लेके आती है ना शुद्ध यानि प्योर ब्लड को लेके आएगी और इन प्योर को लेके आएगी वापिस तो शीरा और धमनी जी से हम कहते हैं वह हमारे फिजिकल बोड़ी में होती है वह नसे होती है और और ऑर्गंस होते हैं यानि अंग होते हैं किड्नी लिवर हाट उसी प्राण सरीर होता है उर्जा सरीर जी से कहा है अपने उसके अंदर एंर्जी को वुर करने के लिए जो जैसे फिजिकल बोर्णी में को सब्सें लोड़ी हुए उस नाडिया होती है रहे उसको सरीर के up कर अदिया करती है या सास्त्रौत लिखा हुआ हए है में ए भात और जैसे फिजिकल बोड़ी में और गन्स होते हैं हमारे अंग होते हैं निवर कितनी हाइट है उसी तरह हमारे प्राण शरीर में तो यह प्रांण सरीर में नहीं है वहां होता है यह और नाडिया उसी सरीर में होते हैं तो उन में से तीन नाड़ी प्रमूख है 72,000 नाडियां है हमारे पुरे शरीर में प्रान शरीर में उसमें से तीन नाडियां जो है वो प्रमुक है जो हमारे नाभी केंद्रम के उदर है वो तीन नाडियां जो है वो ही सारी 72,000 नाडियों पर कंट्रोल करती है वही काल को नियंत्रन करती है और यही तीन नाडियां है कि विंकला जिसे हम शूरय नाड़ी कहते हैं सूरियास्वर कहते हैं जो अधो और दूसरी जह दो होग स्वन valt इस्वान नाड़ी को शमझ लिया उसने संसार को समझ लिया ऐसा श्यू जीक कहना है को कहते हैं यह सूर्य नाडी चंद्र नाडी और दोनों के बीच में सुसुबना नाडी यह हमारे पूरे शरीर को नाडी यह जो आप एनरजी वोड़ी साथ चक्राज बताए यह फीजिकल वोड़ी चाहरीं वह होता है हमारी चारो और लुए है चारो और होते हैं मुलादार चक्र पिछे हैं हमारे जो हमारे जो मेरुदंड हैं उससे कनेक्टेर होते हैं है जो चक्रस हों गुंआ होते हैं कुछ सर के एकाट जो है कूण से जाक पार होता है इसमें आगे कौन से चक्र होते हैं जैसे आगना चक्र हो आगे रहेगा फोट के चक्र है और यह चोटे चुटे शपर कर दो हमारे पुरे सरीर को करते हैं यहां इन लोग यहां तक एनरजी लाने का काम जो है यह बहुत रजन्लारिया करते हैं यह गए इन को जिस ने सदिया पूरी और उप thinking उसने अपकर जीवन परिवथन कर लिए यह इस तिन जीडि़ी आपने सा लिया तो आपके सरेर के जो भी बिमारी है वो दूर हो सकते हैं आपकी जो भी इच्छा है उसे आप पूरी कर सकते हो हमारे सारे सपने हम साकार कर सकते हैं हमारा व्यापार है नोक्री है उसमें हम बूत सफलता पा सकते हैं हमारे बच्चे पढ़ाई में अच्छा कर सकते हैं तो यानि जीवन में जो भी हमारी मुस्यबत आ सकते हैं इन तीनों नाटियों को हमने साधEst a समझ लिया इस पर हमने मा स्ट्री करने यह हमारा प्रोसेसर काल से महाकाल तक जाने का हैं यह दिरे देरे डिरे समझत जाइंगे तीनों नाटियों को हमें अपने हिसाब से किस दुह यूटिलाइज करना है पूरे दिन में कि सुबह उड़ते हैं सामको सोते हैं तो इन दर्मियान हमारे जो दैनिक जीवन में जो भी करते हैं कोई नौकरी करता है को बच्छे श्कूल जाते हैं ग्रेड़ेश गर्में काम करते हैं हरे का अपना-पना अलग दिन चरह होती है उस ठीक है तो आज का हमारा जो सेशन था यह था तीनों नाडियों को पहचानना समझना और प्रैक्टिकल उसे महसूस करना कि मेरी कौन से नाड़ी चल रही है वह देखना ठीक है तो अब तक जो आपने किया है तो यहां कोई किसुको प्रस्णा है इसमें प्रैक्टिस के जरूरत है आप उसे करोगे तो आपको सब समझ में आ जाएगा किस तरह से हमें चेक करना है मेरी कौन से नाड़ी चल रही है पिर यह थोड़ी प्रैक्टिस के बाद हमारी जो बोड़ी है ऑटोमेटिक स्वरों के अनुरूप काम करने शुरूप कर देगी वह जैसे जैसे चोटा बच्चा होता ना दो तिन साल का चोटा बच्चा वो जो है कि वह स्वर के हिसाब से ही स्वर के अनुरूप की वह चलता है जब उसे देखेए आप चेक किजीगा जब उसे पैसक जो खरेगा वह तब उसकी चंदरनारी चल रही होगी जब वो पोटी करेगा यानि मल त्याक करेगा तब उसके सूरे नारी चल रही होगी वो आप दीखिएगा तीन से छोटी उमर के बच्चे हैं वो जो है नेचर के साथ अज्याक तो ऑफिए नेचर का से काम करते हैं का सब्सक्राइब करें άच दो तिन साल ten वो नेचर के साथ एलेंक होता है वो सौरों के इसाफ जीता है तो यह थोड़ी सी प्रेक्टिस के बाद हम भी उस छोटे बच्चे के तरह एलेंट हो जाएंगे इस स्वर्ग के साथ इस युनिवर्श से साथ और यह जो है एक अद्बुत विज्यान है यह हमारी थोड़ी सी प्रेक्षिस के बाद हमारा पुरा जीवन यह बदल सकता है इसलिए भगवान सीव ने इससे सर्वोच स्तान दिया है भगवान सीव ने माँ पारवती से कहा है कि सर्व सास्त्र पुरान आदि स्मृति वेदांग पुर्वकम स्वर्ग ग्नानात्वर तत्वम नास्तिक किचिंद्राद्धम संपुर्ण सास्त्र पुरान वेद सर्वग्नान से स्वर्ग्नान उत्तम है यह सीव जी ने कहा है माँ सर्वबनानों से उपर है वो तो यह जो विज्ञान था जो हज्जारों वर्स पुराना है जो खो गया था कुछ समय की दुल लग चुकी थी इस पर और कुछ लोग ऐसे आये हमारे भारत वर्स में तो उसने इस जो विज्ञा थी उसको दूंदला सा कर दिया था उसको दबा के रखा था और कुछ लोग जो जानते थे वो बताते नहीं थे इसे तो मगड पिछले कुछ वर्सों में जहिन मौनियों ने इस पर बहुती अच्छा काम किया है यह विद्या को उन्होंने समाज में लाई हम जैसे आम लोगों के लिए उन्होंने समाज में वो ले कि आए ताकि हर जन इसको अपनाए सीखे और जीवन में अपनी जो दुख ज सफल बनाएं तो हमें उन जहिन मौनियों को only ओ जो जो लोगों ने इस सास्त्र को इस विज्यान को का उजागर किया है उन सबी को हम कोटी-कोटी वंदन करते हैं उन्हें ध ann след देते कि उन्होंने हमारे लिए हमारे बारे में इतना सोचा और हम तब उन्हें पहुंचा आप सब भी दिल से रदे से उन सब जनों को धन्यवाद दीजिए कि उन्होंने हमारे लिए यह सब किया कोटी कोटी हमें उनका धन्यवाद है और चरण वंदने ऐसे गुरु जनों को जिन्होंने हमें यह विद्या दिए और इस विद्या का आप देनिक दीन चर्या में यह उप्योग करते हों उसमें अद्बूत शफलता पाते हो और दूसरों को भी आप इसमें शफल कर सकते हो इस विद्या को सीखेम बस थोड़ी से लो जबो tumor करते हो कि या पुए मंत मानते हो कभी पूरी होती है कभी पूरी नहीं होती है सहोता है कभी-कभी मनत एम फॉर हो जाती हो और कभी-कभी मैं यसरे लिए ने ईजह है गए हमारी कि वरसव पहले जैदी रुशी मुनी जब तप करते थे जो जंगल में तो हो कि से को साप देते थे या आसरवत देते थे फो लग जाता था वो सही होता था रह ये भी मांगते हैं आशिर्वत दिया तो आशिर्वत यजा तेरा बच्चा होगा या तेरा कल्यान होगा यह होगा तो वह होता था वह स्राप दिया तो वह भी होता था बराबर आप मांते हैं क्योंकि उन्हें यह विज्ञान पता था आप भी कर सकते हैं कौन से स्वर में आपको साप देना है य यह इतना पावर्फुल इतना जबरिस्त विज्ञान है कोई बद्दा बिमारी से तडप रहा आईश्यू में है आपको पता है कि मैं उसे आशिरवाद दूंगी या दूंगा तो बाहर निकलेगा अटाक से आपको यह पता है तो आप क्या करोगे उसका जीवन बचा सकते हैं बस यह संबजना जडरूज है कि मुझे कब करना है यही स्वरभी ज्यान है वह रुशी मुनी वह जानते थे कि कौन से स्वर में मुझे क्या करना है कि यग्णंव इतना सा फरक है थोड़ी सी प्रेक्टिस मैं यह नहीं कहता हूं कि दो डिन वंटर हो जाएंगी यह कर रहा हूं अधम जडरूर होंगे आप विश्वास से थ्लां प्रेक्टिस करो गया अपने दिन में थ्लाव सभ्समे intimate निकाल लोगि ज्यादा ने कि कित पश्यार करने कि किसे को स्राब देने आशिरवाद देने के लिए आप अपके घर में कहीं पर भी हो वगे पावर हमारी सांसे हैं समझ नहीं पाए हुआ हम उसे समझ नहीं पाए है और है समय कर ये काम य द sixteen पारे हैं उसकी बासा कूरा रहे हैं वो समझ नहीं पारे हैं उसरे हम यहां समझना आई यह हमारा समय लिए आप समझ लिया तो महाकाल का यह सपल आप मुरूत्यों पे विजे पा सकते हैं थोड़िसी प्रेक्टेसहियरında सब्सक्राइब करोणों का करजा है उससे आप वापिस ला सकते हैं बस थोड़ा सा विश्वास थोड़ा सा धैरिया और यह मैंने कह रहा हूं भगवन शीव ने कहा है मापारवति को तो हमें इसे पहिचानना है समझना है जैसे मैं आपको यहां एक पिक्चर दिखाने कोसिस करता हूं ताकि आपके लिए थोड़ा वह इजी हो जाए समझना कि सुर्य नाड़ी क्या है चंद्र नाड़ी क्या है कि मैं आपको स्क्रीन पर दिखाने के कोसिस करता हूं ताकि वह फोटो से वह फोटो जो है ना आपके सबकॉंसेस माइंड में चला जाए वह आप उसे देख सकें अपने दिमाग में आप डाल दीजी ताकि फिर वह मिश्टे की नहों यह स्क्रीन विजेबल है आपको सबको प्लीज कोई अन्मीट गरके बताएं जी दीख रहा है यह यह सूर्य नाड़ी है इसे पिंगला नाड़ी भी कहा गया है जो हमारे राइट से देखिए देख रहा है इगनम क्लियर देख लिजी अपने सब कॉंसेस माइं में उसको डाल दीजी पिर आपको याद करने लग रही है यह सूर्य नाड़ी है हमारे राइट चलती है वह सूर्य नाड़ी है ठीक है अभी हम मैं आपको चंद्र नाड़ी का दिखाता हूं हां यह देखिए जो हमारे लेफ्ट चैट जो चालों है जिसकी वह चंद्रनाड़ी है इसे इडा भी कहा गया है तो जिस नाशी का चिद्र से यहांने लेफ्ट वाले से इसी फ्लो होगा वह चंद्रनाड़ी चल रही होगी अभी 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 आप सब की देखें मैक्सिमान हो कि चंद्रनाड़ी चल रही होगी अब चेक की जी फिर से एक बाद आपको आवाज में कट होके आ रहा है कोन बता है बोल रहे हैं जिरा हुआ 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 है हुआ है मैक्सिमाम लोग चंद्रनाड़ी चंद्रनाड़ी चलती है प्लिस मूट करें किसी का अवाज है आपके सूरे चल रही है न ठीक है तो अभी यह देखिए यह सुशुपनाड़ी यह दोनों दोनों जो हमारी नासी का चिद्र है उसमें से जो सा से चलेगी आपको एलेंट किया गया है आप चेंज हो जाएगा ठीक हम सब अभी चल रहे हैं और यह देखिए यह सुशुपना है ठीक है दोनों दोनों नासी का से चल रही है उस सुशुपना है इतना समझ में आगया तीन नारियां क्र अभी आप सब दिरे दिरे सुसुपना में बदलोंगे जो आपका स्वर सब्सक्राइब नाइंट्य परसंट का चंदर सवर चल रहा है और एककrem दोंगा इस्वर श्वर सब्सक्राइब है तो वह अभि हम दिरे कि दिरे हो जाएंगे गना में तो शुष्ब में शीफ्ट हूंगो तो शुष्ब में दौनों सवर इस परस्ट चलेंंगे दोनों स्टेल जे अघ्र उसमें भी सॉन्स कुछ भिची हुए द्धेंगे चलेगा व्लोक तो अरड़ कि आप वह चेक कर लेना और जिसके नएभी चलती हैं तो हम अभी शेश से साथ मिलिट का एक मेड़िशन करेंगे उसमें जो हमारे नाड़ी है वह सुषूबना पर आएगी दीरी दीरी जो लोगी होते हैं उनके वह ज्यादा होता है तो सुषूबना स्वर लाना इंसान का नहीं आता है उसके लिए काफी साधना ज़रूरी होती है जबकि हमारे लिए वह उतना जरूरी नहीं है संसार में उसकी जरूत नहीं है जो आध्यात्रिक लेवल पर जाना चाहते हैं उनके लिए सुषूबना का जागरुत होना यानि सुषूबना का पिरियड यह वह बढ़ना बहुत जरूरी है तब जाकि उसी में वह साधना कर पाएंगे उसमें वह करना है जो भी है भक्ति है कुझा पाथ समय कर पाएंगे हमारे सांसारिक जीवन में सुर्य और चंद्रनाडी से ही लाब लेना है कब करना है वह हम आगे देखेंगे मगर वह दूरेशन चोटा ही रहेगा हमारा आए तीन से पांस सेकनट कि साथ सेकन होगा हो जाती है चैसी कंशर करते है अभी पांस साथ मिनिटका साथ मिनिट का तो ऊस दोर में जो भी आपकी अभी श्वर चल रहा है वह सिप्ट अपने सब्सटार चलना होता है आपको जो सरीर के जितने मीं चक्रस जो आसे तक्रश म वहारे बैलेंस में आएंगे कई किसी को कुछ ब्लॉक है वह दिरे दिरे खुलेंगे हमारा जो पुरे सफर में हम रोज 5-7 मिनिट का जो मेडिटेशन है वह हम करेंगे आपकी और जो सरीच के बाहर हमारा जो एक सुरद सा कवच होता है वह भी स्ट्रॉंग होगा वह भी सफा यह मुझे दे रहा है मगर हम लोग ले नहीं पाते हैं तो वह हम हमारा जो बहत्तर जर नाडिया है उसे हम साफ करेंगे क्लीन करेंगे उसके हम बैलेंस में लाएंगे बैलेंस होना जरूर यह किसी भी चीज़का साइस जो भी हो चक्र की मगर हम उसे बैलेंस में लाएंगे हमारे सरीर के अंदर जितनी भी नेगेटिव एनरजी है बिजिज एनरजी है स्ट्रेस एनरजी है उसे हम हमारे पैर के नीचे जो तल्विय होते हैं उसमें चक्र होते हैं उसके द्वारा हम जो भी नेगेटिव एनरजी है इस एनरजी है उसे हम जमिन में जाए दालेंगे नीचे माहाँ धर्ति को हम सौपिंगे वह उसे लेके जला के खाक कर देगी उसे जला देगी और हमारे सरीर के अंदर हमारा सरीर पोजिटिव वाइब से पोजिटिव एनरे से भर जाएगा ठीक है तो हम अभी तो में किसे को प्रस्ण है तो पुछ सकते ने तो फिर हम जाते हैं 5-7 मेडिकेसन है सब फिर उसमेडिकेसन के दोरान सब अपने चस्मी निकाल देना आखेबंद करके कम अपनी रखिएगा और जो लोग नीचे बैठ सकते हैं या सुकासन या उसमें बैठ बैठी यह जो लोग बैठना चाहिए बैठ सकते हैं कहीं पर भी बैठी आप आराम से बैठी यह मोबाइल को बंद कर दीजिए ठीक है और किसी को प्रशन है तो आप पूछ लिजिए आज जो हमने देखा सुना समझा उस दोर्यार आपको को प्रशना आ रहे हैं तो पूछ अजरूर रहे है इस पर अपना जाओ दोनों नहीं है मगर हमें यह समझ में आना चाहिए इसका है मुझे यह आ गया हम यह कर सकता हूं यह बराबर कोई प्रशन किसी का और कि अगर कि मुझे लगता है आपने थोड़ा से कुछ तो भी गलत मैं समझ रहा हूं आपने बताया कि सहस्त्राइड चक्र बॉड़ी के उपर रहता है सहस्त्राइड चक्र अपने स्कल्ड के अंदर ही होता है एक फूड उपर होता है मैं पुरे विधी विदान से पुरे होसो हवास से कहता हूं आपको 12-13 इच उपर होता है सहस्त्राइड जिसे क्राउं चक्र भी कहा गया है वो अमारे सरीर के उपर होता है आप पहीं भी सास्त्रे में सुन लेना समझ देना चेक कर दीजीगा उसे मैं मैं पुरे होसो हवास में यह कहता हूं आपको आपको प्रश्ण करें मुझे जवाब दे रहा हूं हमारे सरीर के जो हमारा मस्तिक सही इससे एक फुट किसी का 11 इंच भी हो सकता है वहां क्राउं चक्र होता है और इसके कहीं सारे प्रमान हैं मैं तो प्राने किलर हूं तो मुझे तो यह और हां उसका प्रमान आप में दे सकते हैं तो मुझे ज़रूर बताएगा मैं उससे समझना चाहूँगा कि हमारे सरीर में कोई भी चक्र नहीं होते हैं पहली बाद तो यह हैं कोई भी चक्र हमार बाखी सारे चक्रत इन से चार इच बाहर होते हैं हमारे सर के उपर किसे का 11 इंच होता है 12 इंच होता है और वह जब खुलता है तब यूनिवर्स से आपकी जो एनर्जी आती है उसी माध्यम से हमारे इंच है सरीर में आती है वह बहुती पतला कोड होता है उसे अब चेक कर सकते हो वह जो यूनिवर्स से हम जुडह हुए है उस कहस्तरा चक्र से ऊतना होता है किसी का ऐक बाल के जितना होता है एक धागय को धीड़ करते हैं उतना होता स्थ और आप एसे जहां से आपने पड़ा है वी क्रिख सकते हैं वे अंग होते हैं उसे तरह हमारी जो प्रान सक्ती है प्रान-शरीर क्लास पर विचार करेंगे जो मैं ने समझा है जो छीखा है है वो यह है वो मैं आपको बता रहा हूं और अगले क्लास में करना है कब करना है वह हम देखेंगे क्लास कब होगी सर वीकली क्लास होती है क्या अभी जो है आज फ्राइडे है शुक्रहां जी तो अभी होगा मंडे को होगी मंडे के बाद बुद्वार को होगी शुक्रवार को ओके थेंकिए सर वीक में तीन दिन रहेगी रात नव बदेंगे ठीक है तो विवेक जी आपके जिरा नोट कर लेना और आपका जहां भी आपने यह सुना समझा है तो प्लिस अब मुझे भी बताएगा परस्नली फोन करके आप बता सकते हैं और सब तो सब को उसका नौलेज मिले जो मैंने सिखा है वो मैंने आपके सामने रखा ठीक है जी जैसे कुछ जैसे गर्मियों में बाहर निकलते हैं तो सिर से लगवग एक फूट उपर मच्छर शाम को भूंगते हैं वो उतना उचे पर सहसार चक्र होता है ऐसा मेरी जानकारी में है सही है कला था नहीं बता है है उसके अंदर आई नहीं सकते हैं वो कि जितना हर देखिए जितना वो मच्छर है रहा किसी के जी सर जी सर ऐसे होता है सर वहां पर उसका सदस्त्रा रहा है जी सर अब मानेता यह है कि एक फूट रहता है होता है जी यह है अब है कि रहते हैं इतने चक्राया ओर सारे सारे जो हैं उसके अलावा होते हैं उसकी होशक्त तो में नेक्स का संसमे इक उसका पिक्चिर हैं पोटो में आपको दीखाऊँगा जो मैं तो मेरे गुरुजिन में मुझे शिखाया है वो में आपको फोटो भी दिखाऊंगा किस तरह से होती है सारे चक्रा तो साइद आपको समझ में आए ठीक है आगे बढ़े यह सर्थ और किसे कोई प्रश्णा तो हम दो मिनिट पांच से साथ मिनिट का अमारा यह पांच से छे मिनिट का एक मेडिटेशन होगा ध्यान होगा अब सब आराम से बैटें आपके मेरी टेशन जर पांच साथ मिनिट का यह आपने शॉट कर दिया आज के लिए नहीं पांच साथ मिनिट का यह उतना काफी है उतना कर लोगे तो भी हमारे जितनी चक्रास जो है और है वह वह साफ हो जाएगे और आप एनर्जी से भर जाओ किसी को अलगलग अनुभव हो सकते हैं कि तो कुछ दिखेगा ठंडा लगेगा तो सकता है अपने अनुभव आप सेर करना चाहें तो अभी हम 5-7 मिनिट का चोटा साइक मेरी चैनल करते हैं चसमें सब उतार देजी अपने सीधी कमर रखे आराम से बैठें खुर्सी पे पल क्योंकि मोबाइल जो है आपकी एनर्जी को वह सख कर लेगा अब तो थोड़ा दूर रखें अब बेटिसन है थोड़ा सामने रखें तो अब आराम से बैठें कि अभी आपको सिर्फ सुनना है देखने की रूत निये थोड़ा दूर रहेगा उसना ही देगा आराम से बैठें वाइब सालें पर रख दिजिए और हम अभी मेडिलेशन के सुवाद करते हैं आप आप गुरुजनों को याद कर सकते हैं पुछले जन्मों के इस जन्म के सभी गुरुजनों को ध्यान से याद करें आप सब पदमासन या अर्ध पदमासन में या सुखासन में बैठ सकते हों सुखासन यानि जिस आशन में आप अपने आपको कमफर्ट महसुस करते हों जो लोग नीचे जमिन पर नहीं बैठ सकते हैं वो पलंग या खुर्शी पर बैठ सकते हैं अपने दोनों हाथ योग मुद्रा में रखें या एक हथले पर दुसरी हथले रखकर बैठें अपनी कमर को सिधी रखें और दियरे से आखें बंद करें एक लंबी गहरी नाभी तक सांस ले कुश्पल रोकें और फिर हल्गे से उसे बाहर छोड़ें दोबारा लंबी गहरी सांस ले, कुछ पल सांस को रोके, फिर हलके से उसे बाहर छोड़े जब आप स्वास अंदर लेते हो, तो सोचे कि ब्रह्मान की सारी पोजिटिव एनरजी आपके अंदर आ रही है और आपका सरीर पोजिटिव एनरजी से भर रहा है और जब आप इसे छोड़ते हो, तब सोचेगी आपके अंदर की नेगेटिव एनरजी, डिजीज एनरजी और स्ट्रेस एनरजी बाहर जा रही है और वो हवा में विलिन हो रही है आपका सरीर एकदम हलका हो गया है आप अपनी जीवा को अपने तालों पे लगाए और अपना ध्यान तालों पे ले जाए अब अपने ध्यान को ठोड़ा उपर ले के जाए आकास की ओर और उपर और थोड़ा उपर चारो और आकास है अनंत आकास चारो और शांथी है निर्वशांथे अब कल्पना कीजिए कि सफ़ित प्रकास की धारा आपके उपर आ रही है और उस धारा से आप नहां रहे हो पर एक हल्किसी गुंच सुनाई दे रही है आदी अनादी काल से पवित्र गुंच मधूर गुंच यह गुंच प्रकास के साथ मिलकर धीरे धीरे नीचे आ रही है सहस्त्रार चक्र से होते हुए तालों में प्रवेश कर रही है अद्भूत अनवुती हो रही है आप सफित प्रकास से ना रहे हो आपकी ओरा साप सुत्री हो रही है चम के लिए हो रही है सिध्य हो गई है और हेल्दी हो गई है आपकी ओरा तीन मीटर की हो गई है और तीन मीटर और तीन मीटर और तीन मीटर प्रकास तालों से होते हुए हमारे शरीर में प्रवेश कर रहा है अद्भूद अनुमुति हो रही है हमारा दाया मस्तिक्स और बाया मस्तिक्स प्राणों से लबा लब भर गया है कपाल दोनों कान दोनों आखे नाग मोख और पुरा चैरा सफित प्राण से भर गया है दीरे दीरे प्राण निचे उतर रहे हैं गला दोनों कंदे और दोनों बाजु प्राणाओं से भर गये हैं चाती फेंफड़े और रदय प्राणों से लबा लब भर गये हैं हेल्दी हो गये हैं दीरे दीरे प्राण और निचे उतर रहे हैं हमारी छोटी आंत और बड़ी आंत और पेट प्राणों से भर रहा हैं कितनी और प्रजन अंग की सफाई और उर्जन हो रहा हैं हमारे दोनों जांगे गुटने और दोनों पेर प्राणों से लबा लब भर गए हैं नेगेटिव और स्ट्रेस एनरजी पेरों के तलों के चक्र से जमीन में जा रही हैं हमारे सारे चक्र के सफाई और उर्जन हो रहा है हमारे सारे चक्र हेल्दी हो गए हैं बैलेंस में आ गए हैं और सरीर के सारे सेल प्राणों से भर गए हैं अब आप एक चुम्बक बन गए हो ब्रह्मान की सारी पॉजिटिव एनरजी अपनी और आकरसित कर रहे हो आपका जो गोल है आपका जो द्याय है उसे विज्यूलाइज करें उसके बारे में सोचें इस अवस्ता में आप जो कुछ भी सोचोगी वह मैनिफिस्ट होगा वो हकीकत में बदलेगा दन दवलत अच्छे लोग अच्छे आउसर अच्छा स्वास्त आपकी और खीचा चला आ रहा है अब वो प्रकास के धारा वापस आकास में सिमड गई है आपका सरीर एकदम हलका हो गया है इस अद्भूत अनुभूति के लिए हम परंपिता परमेश्वर का और हमारे पिछले और इस जन्म के सभी आध्यात्मिक गुरुजनों का धन्यवाद करते हैं तथा हमारे समस्त देव तुल्य पित्रु देवों को हम कोटी कोटी धन्यवाद देते हैं कि उन्होंने हमें यह अउसर दिया अब आप सब अपने दोनों हथेली को हलके से रगड़े और अपने आखों पर रखें तता दीरे से अपने आखे खोले और अपने हथेली को दीरे से हटा ले झाल झाल अब आप से चेक कीजिए आपकी कौन से स्वर चल रहा है सब चेक कीजिए अपना कौन सा स्वर चल रहा है अब राइट सुशुबना किसका चल रहा है सुशुबना ना सूर्य सूर्य अब वेग जी सुशुबना दोनों किसके चल रहे हैं कि हर सब जी स्वाति जी चंद्रसवर चल रहा है जी शुशुबना चल रहा है जिनका वो धीरे धीरे फिर आपका भी ऐसे प्रेक्टिस होते जाएगे ना फिर आपका वी शुच्छ वे सुशुबना ना चालू हो जाएगा धीरे धीरे तो कि अनुभव है तो अपना शेयर कर सकते हैं कि किसे कोई अनुभा है तो शेयर कर सकते हैं कि तो अर्मुझे सीर के ओपर थोड़े वाइब्रेशन के लिए ते जी कौन कौन मोल रहे हैं नीशा कि अपना केमरा ओन हो सकता है अर्तियों कि वज़े से सब्सक्राइब आपको क्या फिल हो रहा है यहां पर खोड़े वाइब्रेशन की एक चुली क्या मेरा डिस्कनेक्ट हो गया था ना नेट बीच आच्छा आच्छा तो बाद में जूड़ी इसलिए क्या उतना ज्यादा वह फाइदा नहीं लेकाई ले किसी के जो सारे पोर फुल जाते हैं हमारी चिद्र होते हैं इसको कुछ अलग दिखाई देख सकता है अपने अपनी जोभी करमाधीन है तो हम देख सकते हैं उसे यह मैंने आपको एक बात बताई के दोरान कि आपको शरुआत में आपकी जीवा को तालू पे लगाना है सब उस टाइम पे ना जीट पे जलन होने शिरू हो गई थी जो तालू पे लगाया थी ना हिस्सा उसमें जलन महसुत होने लग गई थी ठीक है तो आप आप में से कोई बता सकता है मालू है आपको तालू पे स्कूल लगाना है असर वो खेचरी मुद्रा बोलते ना उसको उससे मेड़ी ज्यादा अच्छे से लगता है इसा है ना चाहिए वो ठीक है वो तो एक हमारा अच्छा कहते हम उसे एक वर्ड हमें बकड़ा दिया है कि आपको यह मुद्रा यह हो गया है ज्यादा मुझे नहीं पता हमारे लोगे तो दीरे से उसको घुमाना है आज बाजी में ऐसा उपर लेके थोड़ा भूमा होगे ना जहां पर भी आपको ऐसा वाइबर सनाएगा फिलिंग होगी आपको वहां उसको रख देना है वह जगह होगी और आपका जो सहस्त्रार होगा उसका कनेक्शन होगा वहां से अच्छा अप जिवा को लगा हो ना आप तो हमारे जो कनेक्शन जो उनिवर्स से वह जूड़ जाती है जब वह जीवा तालू से नहीं लगती है तब तो वह जो बढ़ आता है जब आपका कनेक्शन ने तो फिर वह जो आपकी लिंक के किस से कनेक्शन है यहां तो टूड़ जाती है तो आपकी जीवा के जो नौक है न वह आप थोड़ा आजुबज़ आईसा घुमाईएगा तो आपको वहां पर एक फिलिंग आएगी बहुत एच्छी फिलिंग आएगी वहां आप उसको जीवा को रख देजिए पूरी मेड करते हो इसे मिलती है तो आप मुद्रा को नाम जो भी देदो वह बताता नहीं है अब यह मुद्रा करो ऐसा होगा तो हम समझ नहीं पाते हैं उसको श्रीशन नहीं समझ पाते हैं तो कभी-कभी वह करते भी नहीं है मगर जब आप उस तालू को लगा दोगे वहां तब आप उनिवर्स से कनेक्ट हो जाते हैं आप करके देखिएगा तब आप दो मिट बैटे हैं उदास है उदास भी है या कोई स्ट्रेस है आपको तालू पर लगा दीजिए उस जीवा के नोक को उपर और थोड़ा से घु हो गए उस समय है यह पावर मेडिटेशन का यह जब आपको टेक्निकल सब्सक्राइब मालू में तो हम मेडिटेशन करते हैं इसा भी होता है तो यह यह जो कुछ टेक्निक हैं उससे आपको बहुत ही अच्छा फाइदा होगा बोच्छे करते हां परी ममी निकाए बोच्छ प्रसे लगा दीजी आपको पता है अब लगा सकते हैं फिर से धीरे से मगर वो मोश्टली हटेगे नहीं अच्छी अब करोगे तो वह बढ़ते बहुते चले जाओगे और फिर आपको मेडिटेशन जो है बहुत ही प्यारा सा होगा बहुत ही अच्छा सा होगा वह अनुभ यह मेरा पर्सणल अनुभव जो मैं आपको शेयर कर रहा हूं जो मुझे मेरे गुरुजन ने बताए हैं वह मैं आपके साथ सेख कर रहा है इस तरह से आपकर सकते हैं तो अब किसे को प्रस्ण है तो पुछ सकते हैं नहीं तो फिर हम दो मिनिट रातना करेंगे जो भी हमार सबी गुरुजन यहां आए हैं हमारे कुल देवी देवता आए हैं उसे हम रातना करेंगे और धन्यवाद देंगे कि वह यहां आए हमें हमारा मार्ग दसन किया और हमें यह जिनान दिया किसे कोई प्रशन है तो पूछ सकते हैं एंड्रेंज करके पूछे तो फिर हम दो मिनि तो एक टिकलिंग टिकलिंग सेंसेशन होती है वही चीज आप बोल रहे हैं जी जी वह प्रेक्टिस के थोड़ा आपको समझ में आजाएगा पिर अच्छा थोड़ा हलका सा वाइब्रेशन भी आएगा और बहुत ही अच्छी फिलिंग आएगी आपको वहां से तो यह समझना कि आपका कनेक्शन जो हो चुका है उपर होता है ना हमारा विनिवर्स से जोड़ लेगा यह होता है हरेका अलग अलग होता है वह बहुत छोट होता है हां जब आत्मा इस सरीर से निगल जाती है वह कोड़ हो जाता है फिर हमारा युनिवर्स से कोई कनेक्शन नहीं रहता है तब जब आप किसी वृत शरीर को देखो गया तो फिर यहां से उसका कनेक्शन नहीं होगा ज़िए आप चेक करना जानते हैं जो बी कुछ जो हिलर है जो प्राणई किलर है या रेकी मार्श्र हैं वह अच्छी करें से उसको चेक कर सकते हैं विदाव एनी स्केनर वाले भी कर सकते तो फिर फिलिंग वो कुछ नहीं होगा वह कट हो गया वह यह लगाने को बतारा है यह दांतों के जो मसूर यह अंदर वाले इससे के उनके सारे लगाएं अपर उपर उपर लगाएं यहां पर इसका देखिए आप सीधी सी बात करों यहां समझो आपने रोड डाल दिया यहा आप से लिया तो यहां पर बनता है भी इसा अगया यहां से गया दो अगया उपर से आया गया अठेम्य कोड़त आता है यहां फेट बीच में आएगा वह कुओंट असलमें आपको पगळना है पर से मिडल में जहां पर आता है वह तालू पर आएगा आपके वह वह पूइंट पर आपको उस जीप को लेके जाना है वह दिरी दरी प्रेक्टिस से आएगा वह थोड़ा फिला घुमाओगे न तो वह पूइंट आपको मिल जाएगा लगाना है ताकि आप अच्छी तरह से कर पाएं आपका ध्यान भटके नहीं और जो भी एनर्जी फ्लो हो रहा है उसका कई गुना बढ़ जाए और वह हमारे बोड़ी में वह आए क्योंकि सारा मामला तो जो बैलेंस ही कई है रावर नेगेटिव एनर्जी बाहर जाए पर के तलिये से हमने उसको निकाल दी और पोजिटिव एनर्जी को हमने सरद में ले लिए और अगर अब कुर्जी पर बैठे हैं तो पेर के तलुए फर्स पर रखें हां नीचे रखन कि आपको शुज नहीं पहना है वाकी नीचे जो भी हो चला जाएगा मैं तो तो भी चला जाएगा आप चिंता ना करें दूसरे किसरे को हानी नहीं होगी वह अपने अपने धरती मार्खा उसको शोक लेगी उसरे किसको नुकसां नहीं करें कि किसी का प्रश्न है जी रो इप्टी जी अंधी अ सर मुझे पुछना कि आप हमें रोल करने के लिए कोई मेडिटेशन प्राइट देंगे तो आपको इप्राइट प्रोवाइट करेंगे हमें सब्सक्राइब करना हो आपको कर सकते हैं और किसे प्रश्न है रुपा जी प्रश्न है आपको जैसे बैठते तो बैड में बैठें तो भी पैर जमीन पर रहना चाहिए था आपको सिर्फ कमांड यह देनी है कि मेरे दोनों पर नीचे हो तो अच्छी बात है और कुछ वज़े से आप नहीं रख सकते हो या आप एकदम वह पीछे वह करके बैठें पर आपके नीचे हैं नहीं है तो आपको यह कमांड देनी है कि मेरे पर से तलवे से जो भी तो पर की नीचे के तलवे में चक्र होते हैं उससे जो नेगिटिव एनर्जी है डिजिस एनर्जी है एनर्जी को जो आप कमांड दोगे ना वह एनर्जी करेगी आप को अईसा करो तो वह वहां जाएगी आप जहां सोच से उसको भेज रहा है कि आपके दोनों पर की तलवे से नीचे जा रही है नीचे रख सको जैसे चैर पर बैठ के करें वह सबसे इची बात है तो वह प्रक आंप चेर पर बैठे हैं तो या पालंक पर बैठर नीचे रखे तक कि वो जो एनर्जी लिए फ्लोर नीचे हो जाए ठीक है ठीक है सुरेंदर जी आप मुझे सुन रहे हो सब्सक्राइब तो फिर आज हम दो मिनिट प्रातना करें और फिर जुदा होएं सोमवार को मिलने के लिए इन बीच किसी का कुई प्रश्ण नहों तो वह ग्रूप में डाल सकता है कुछ समझ में ना आया हो तो ठीक है तो हम दो मिनिट प्रातना करते हैं फिर हम जुदा होते हैं सोमवार को मिलने के लिए दो मिनिट आके बंद करें अपने गुरुजनों को याद करें अपने समस्त देवतुर्य पित्रु देवों को याद करें उन्हें धन्यवाद दें कि हमें ये उन्होंने सुनरा आउसर या तिज है निजया है कि यह झाही निजप सब्सक्राइब कंद मिनट प्रापना करने है और घ्गْवाण सिव को हम दन्मद्स देते हैं कि उन्होंने हमें यह ऊश्र दिया इगनाद्न दिया कि सिष्टी के जनम से भी कि तो आप सभी को सुभरात री गूड़नाइट निमस्क्राइब अधि पीरम मिलते हैं सुम्मार को साम नमस्कार नुबजें तब तक के लिए सब को बुद नाइट सुभूडनाइट सब